तो कापासिटर्स के अंदर में लीनियर डायलेक्ट्रिक्स की हम लोग बात कर रहे थे शुरू की थी हमने बात उसी को आगे बढ़ाते हैं अगर हमारे पास में एक पैरलल प्लेट केपासिटर है और उस पैरलल प्लेट केपासिटर का एरिया काफी ज्यादा हम लोग हमेशा लेकर चलते हैं और उसमें हमने कहीं पर कोई डायलेक्ट्रिक की ऐसे स्लाब डाल रखी है और यहां का जो चार्ज है मानले उसकी चार्ज दंसिटी कि यहां पर माइनस सिग्मा फ्री चार्ज यह फ्री चार्ज है् प्लेट्स इस और हमलोग सब Sapphire यह देखें कि यहां पर कितना चार्ज इंडूस हो गा इसड़लेक्ट्रिक पर यहां कितना चार्ज होगा डायक्तिटरिक होगा बेंग्लalten परकार से होगी और उसके लिए हम लोग इस पुलराज़ेशन को पहले निकाले दी निकालने पहले दी निकालने के लिए हम इस तरीके का गॉशन सर्फिस बना सकते है यहां इस मेटल प्लेट के अंदर से गुजड़े और फिर बंद हो जाए साइट से ऐसा एक गॉस्षन सर्फेस बना सकते हैं और उस पर टाइवर्जेंस ओफ दी इक्वल टो रो एफ अर्थात डी डॉट दीए इक्वल टू फ्री चार्ज इंख्लोज इसका इस्तेमाल कर सकते हैं यहां गर हम लोग देखेंगे तो मेटल के अंदर में चलते हैं तो प्लराइजेशन जिरू होता है क्योंकि डैपल मॉमेंट्स वहां पर नहीं होते हैं यहां पर डी जिरू है यहां पर जो डी है वो सर्फ बाहर की ओधेर को जो इस तरफ को होगा हमारे सर्फ एधर को दिए इधर को गार्डी इधर को तो दी इंटू यह एरिया है यह इतना एरिया है यह इंटू एरिया यह बनेगा फूर इक्वल टूक्यू एफ और QF किया है, जो इतनी दूर का charge है, free charge, यह, यह free charge है, यहाँ पर bound charge आने वाले हैं, उसको लिखने की ज llegóर्सथ नहीं है, इस equation में, तो स्सीं में लिखेंगे सिग्मा इंड ली इतना चार्ज इसके अंदर मैं आ गया अंदर में इसके इंग्लोस हो गया तो यह विए दी बराबर सिग्मा पहले देखना चुके northernya में इस तरह के परिष्टिति में डी बराबर सिंग और दी में और पी में से रिष्टा बना सकते हैं एप्सलीन नॉट इप्लस पी बराबर दी यह हमारा हमरी परिभाशा है यह और चुकर लियर यह है इसलिए इसका जो पी है epsilon 0 times chi E times E, so E is equal to E, epsilon 0 times E, epsilon 0 times E, P divided by chi E, P divided by chi E, susceptibility plus P, A is equal to D or magnitudes, P common 1 by chi E plus 1, D or D sigma, so here you can write P, P sigma into chi E, sigma into chi E or divided by 1 plus chi E, or K minus 1 or divided by a K, dielectric constant, so P is independent, dependent है, यहां ले, यहां ले, यहां ले, यहां ले, यहां ले, यहां ले, as long as यह बड़ा surface है, तो सभी जगए एक ही P है, तो यहां जो surface पर है, यहां भी यही P है, और यहां पर अगर हमने normal देखा बहर की तरफ ऐसा, और यहां पर जो charge आया है sigma bound, P dot in cap ऐसा, तो minus P बनेगा वो, minus P बनेगा और अर्थात यह negative of sigma times 1 minus 1 by K, ऐसा यहां पर charge उत्पन्द होगा, और यही P यहां तक भी है, यहां अगर देखते हैं, तो P इधर को और outward normal भी इधर को, इस surface पर गर देखते हैं, यह पर surface के लिए और lower surface पर अगर देखेंगे, तो इसी का positive, lower surface पे गर देखेंगे हम, इसी का positive sigma B is equal to plus sigma 1 minus 1 by K, ऐसा यहाँ पे हमको plus और minus में यह charges मिलेंगे, यहाँ पे कुछ negative charges मिलेंगे, यहाँ कुछ positive charges मिलेंगे और जो magnitude है वो यह है sigma into 1 minus 1 by K, ऐसा और इसमें इस gap का भी कोई महत्व नहीं है, आप यह पतलानी लेकर के मोटा भी ले सकते थे, पूरा भी भर देते, तो भी वही होता, तो भी यहाँ पर यह जो चार्ज है वो इतना ही बन करके आता, और इसमें से एक चीज निकल करके आती है, कि अगर हम जो यहाँ और यहाँ के बिच potential difference है उसको देखें, potential difference जब हम देखते हैं, पुरा भर दिजे, मानले हम इसको पुरा भर देते हैं, कोई भी calculation उस पर डिपेंड नहीं कर रहा था, तो इसको पुरा भर दिजे, इसको पुरा भर दिजे ऐसा, डिएलेक्ट्रिक से, तो free charges metal के उपर होंगे, और जो bound charges हैं, वो इस डिएलेक्ट्रिक के surface पर होंगे, यह दिपी दोनों बिलकुल सटे सटे हैं, तो यहाँ पर यह bound charges हैं, ऐसा, और अब यहाँ से यहाँ तक का अगर हम potential difference देखने की कोशिश करते हैं, potential difference, तो वो V है, E times D, अधिवाश आई है, अगर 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 सबकुछ uniform है, तो rate of change uniform है, यहाँ से, यहाँ में potential का जो drop आएगा, वो E into distance, यह D, यह d distance तो इतना इसका potential difference बनेगा और e की जगा क्या लिख सकते हम चुकिए हमारे पास में d का value पता है तो हम e का value यहीं से लिख ले सकते हैं d बराबर sigma है इसी को फिर से लिखे इस e के लिए दिखे इसी को फिर से लिखे एप्चला नॉट ताइमस e और प्लास p p यहने एप्चला नॉट काई e और फिर से e यह है यह p और पराबर d ऐसा Epsilon naught yaha, E山 or 1 plus chi E e yaha or sigma is sigma. So, it is the electric field E is equal to sigma divided by epsilon naught sigma divided by epsilon naught or यह यह जासा है इसलिए V सिग्मा टाइमस दी दिवाइड बाइप्स नॉट के और सिग्मा को आप यह टोटल फ्री चार्ज जो जितना आपने प्लेट पर दिया है उससे रिलेट करके लिख सकते हैं यह हो गया Q दिवाइड बाइड बाइड गूड़एड बाइड वाइड हमने बैटरेस या या जिसे भी इसको प्लेट को दिया होगा वो चार्ज क्यू है तो सिग्मा हो गया दी हो गया एप्सलान नॉट हो गया और क्यों हो गया यहां से आप Q नौट A by D Q by V बरावर यह सब कुछ इधर आने वाला विए दी नीचे जाने वाला है तो ऐसा यह इतना कपासिटेंस है अगर यह डाइलेक्ट्रिक नहीं रखा होता तब जो कपासिटेंस होता इफ नू डाइलेक्ट्रिक इस प्लेस्ट तो वैसे हालत में यह जो सी होता सी नौट कहलेजे वह एक नहीं होता आके सब ऐसा ही होता जानते ही आफ पलेट के पासिदन का रूल टिन जानते हैं लेकिन हमने यहां पर डिस्प्लेस्मेंट फिल्ड पोलर आज़िएशन इनकी इनका सहारा लेकर केश को डिडूस किया है बहुत बाए शुरूआत श करते हैं डाइलेक्ट्रिक का लेकिन हम अगर बिल्कुल माइक्रोस्कोपिक स्केल से चलते हैं इस प्रकार से हम यह कर सकते हैं ऐसा ही अगर बैटरी कनेक्ट की हुई होती हमने तो क्या हो गया अभी इलेक्ट्रिक फिल्ड में ना कम हो गया डाइलेक्ट्रिक नहीं था तब जो इलेक्ट्रिक फिल्ड था उसके बजाए डाइलेक्ट्रिक है तो इलेक्ट्रिक फिल्ड कम हो गया कर दो सकते थे हम इस कापसिटर के प्लेटS को बाटरी से जोडे रखें इसको हम बार्टरी से जोडे रखें और ऐसी हालत में हम इसको डालेक्टिक से भर दें और तब देखें कि चीजें कैसे जा रही है तो वह अगर हम करते हैं तो शुरुआत में जब आपने कुछ नहीं भरा हुआ है और इसका कपासिटन सी नॉट है तो समय में यहां से जो भी इस बैटरी का पुटेंशल होगा उतना जो होगा क्यू वह अपना सी नॉट इंटू भी आसा यहां पर चार्ज जाएगा अब अगर हमने यहां पर यह इसको इस जगह को डालेक्टिक से भर दिया लेकिन यह लगा हुआ है तो अभी इन दोनों प्लेट्स के भी जो पोटेंशल डिफरेंस है वह भी उतना ही प्लेटिक है उसके करण से जो polarization हो गया है यह कर यहां पर पॉजटीव चार्ज था टाप प्लेट्स के ऊपर तो यहां पर कुछ ने डिफट आएंगे और यहां पर कुछ पॉज़िव चार्ज इंड्यूस होकर कर आएंगे यह uży.\ लेकिन वी नहीं घटनेवाल नमी नीड़ प्राइम ऐसा इसमें परिवर्तन करना पड़ेगा अगर वही इलेक्टरिक फिल उतना ही रमmm प्राइम करना पड़ेगा इसको कि पीड़ेगा पड़ेगा ता कि किता कि में एलेक्टरिक फिल उतना या जा जाए तो कैसा लिखेंगे हम इस बार इविल भी सिंगा प्राइम जा कि को करेंगे उसी तरह से आप गॉशन बनाइंगे और बना करके करेंगे तो तो ती बिलबी सीधाब प्राइम और यहां से आपलिक talkin Быk सकते और ओव डी सभी जगें कि इतने learn यहां से आप इल adventures एद्डी औरर एक बीच में जो संबंद्ध जो डी और एक बीच में सीधा संबंध है है निकाला होगा कहीं पर D मέमें और ये टी में और एफ इस इस जमा से आप से आप से आप देखें इबराबर इवा इड्यड़ बायड़ ये अब ल way कर सकते हम सिग्मा प्राइम डिवाइब बाएप्चलों नौट और कि ऐसा है किसि आप प्राइम जो है वो अब एप्सलान नौट टाइम्स के टाइमस यह हो गया है और यह वही है जो कि डाइलेक्ट्रिक रखने के पहले था क्योंकि जो वी है यह नहीं बदला वी बाइडी करेंगे तो यह मिलेगा और इसलिए जो रेट आफ चेंज ऑफ वी है वही है यह नहीं बदला है ही वही है सिग्मा बदल गया है सिग्मा प्राइम इतना हो गया अगर हमने डाइलेक्ट्रिक नहीं रखा होता और यहीं डिमांड किया होता तो ऐसी हालत में हमारा जो सिग्मा था एप्सलान नौट इंटू इथा तो के टाइमस सिग्मा बढ़ गया यहने के टाइमस चार् Q और यहां पर V है फिर से एक बार एक के इन्टु सी नॉट वही वही रिलेशन आपको फिर से यहां पर मिलता है मेकनिजम थोड़े से अलग हो गए हैं पहले केस में हमने बैटरी हटा दी तो चार्ज उस फ्री चार्ज वहां पर जो थे वो नहीं से आ सकते थे नहीं जा सकते दिया को बढ़ा दिया अभी चुके बैटर लगांकर रखी हुई है तो जितना आपने जब डाएलेक्ट्रिक लाएंगे और चार्ज इंड्यूस होंगे तो बैटरी एक्स्ट्रा चार्ज सप्लाई करके यह फ्री चार्ज के मैंगे उसको बढ़ा करके फिर से आपको वही जल्ट देगे तो अगर आप डियालेक्ट्रिक घुसाते हैं उसके अंदर में कैपासिटर के प्लेट के बीच में तो वह पासिटेंस उसका बढ़ता है हलाएक हमारे जो आक्च्वल कापासिटर होते हैं वह ऐसे कभी नहीं होते हैं कि वह बीच में खाली जगा रहे है क्यो बड़े बड़े प्लेट्स करने हैं वह ऐसा हुतर है लेकिन हम थेड़ी की समझ के लिए यह सारी चीज़ें यहां पर करते हैं एक और टॉपिक ले ले उसके बाद इस चीज पर आधारी तेक छोड़ा सा डेमो दिखाएंगे और वह हमारे स्कॉर्स का आखिरी पाठ होगा एनर्जी कापासिटर के अंदर एनर्जी तो हम लोग ने यह सब किया हुआ होगा अपने 12 के अंदर में लेकिन फिर भी कि अगर हमने डियलेक्ट्रिक भर दिया इसके अंदर में इस पूरे में हमने डियलेक्ट्रिक भर दिया कि यहां पर ये मेटल प्लेट से और यहां दिया फ्री चार्ज और माइनस व्यू चार्ज यहां दिया उसके करण से यहां पर कुछ अपने चार्ज इंड्यूश हुए इसमें अगर हम एलेक्ट्रो स्टाटिक एनरजी कितनी है उसकी गन्ना करें तो इसका जो एक सिंपल सा मेटेड है कि क्यों चार्ज यहां पर बिल्ट पकर आया जाया यह चुछ धीरे-धीरे लाया जाए और लाकर करके यहां रखा जाए तो शुरुवात में हमने जीरो चार्ज शुरू किया और इसके बार थोड़ा सा dq यहां और थोड़ा समानिस देखा यह ऐसा कहिए कि यहां से को निकाल करकी जला करके यहां पर लागित यहां से की निकालेंगे तो माइनस दीचुच्च भ coffin दो प्लास की हो जाएगा ऐसे दीक्यू दीक्यू करते करते हम भोन यह पुरा different करते है प्लस Q, और मीनस Q, तो एक स्टेज जबकि यहां पे और UPुप हम यहां से लेकर चल रहें हैं dq यहां से से लेकर यहां चल रहे हैं ताकि इस माइनस q ka क्वाल स्टीव ऐसा हो जाए और यह जो फ्लास क्यू है उसका क्यू फ्लास दीक्यू ऐसा हो जाए इस स्टेप में कितना इनर्जी अश्ञ Im दालेक्ट्र केहाँ पर आप पढ़ा है यहां जो ईलेक्ट्रिक फील्ड होगा वोँ आप लिख सकते हैं वुँआ है सिगमा यानि क्यू बाई A एपसलन नॉट और कापिल के अभी हम लोगों देखा इस बात को वह क्यू बाई A एप्सेलन नौट और यह डियालेक्टिक कॉंस्टेंट के इतना इलेक्टिक फिल है तो फोर्स अगर लिखेंगे इस दिक्यू पे जिसको हम यहां से उठा के यहां ले जा रहे है तो फोर्स उस पर लिखेंगे दी एफ कहले जिए छोटा ही है दीक्यू इंटु इंटु यह क यू ए एप्सेलन नौट के तो यह इतना इसके उपर फोर्स लगा है और यहां से इसको हम डी डिस्टेंस इस फोर्स को लगाए-लगाए लेकर के चले हैं कितना वर्क किया हमने तो वर्क डण जो कि उसकी इनर्जी बढ़ा रहा है वर्क डण और विचिट सेम अज डी यू कितना इनर्जी उसकी बढ़ी इस स्टेप में वो इतनी हो गई क्यू कि दिक्यू यह तो फॉर्स लिखा एप्सलान नौट के इंटू डिस्टेंस ऐसा है और कि याद रखिये यह जो फोर्स ठीबद रहें वह मारा लगाया ऊपर की तरफ है और उसके कारण से जो वर्क हो रहा है वह फोजितिफ फो रहा है और वह अगर हम करते हैं तो यू निकालते हैं क्यां क्यू डिक्यु यहां पर उसका integration होगा बाकि सबकुछ constant है तो उसका integration करेंगे हम qdq का बाकि सबकुछ constant है d यहां और epsilon not यहां a यहां और k यहां ऐसा और q पर integration है शुरू में q बराबर 0 है small q बराबर 0 है और अंत में small q बराबर capital है तो इसके यह limits हम रखेंगे और तब यह बनेंगा q square by 2 capital q square by 2 ऐसा और अगर आप देखें की capacitance का जो सूत्र होता है वह आपको मालूम है epsilon not a by d यह general formula है जब कोई डियलेक्टिक नहीं होता और उसको k से multiply कर दिए तो अब जो अभी जो capacitance है वह मिल जाता है तो यह पूरा यहां से यहां तक जो हो capacitance a denominator में this is q square by 2c डालेक्टिक नहीं होता तो भी यही शूत्र होता सी का मान बदल गया है सूत्र का मान नहीं बदला है सूत्र का फॉर्म नहीं बदला है सूत्र के शकल नहीं बदली है electrostatic energy ने capacitor dielectric हो यह नहीं हो q square by 2c ही होता है हाला कि capacitor डालने से वह बदल जाती है energy क्योंकि c बदल जाता है c बढ़ जाता है इस प्रकार से यह इनर्जी इस प्रकार से हम लोग लिखते हैं ऐसी इसी को आप क्यू बराबर cv कर दीजे तो half cv square ऐसा भी लिख सकते हैं और इस c को आप electric field के terms में भी लिख सकते हैं अब जो electric field लास्ट अंत में जो electric field है यह तो बीच वाला electric field था आखरी जो electric field है वो q divided by a epsilon not k है यहां से आप इस q को लिख सकते हैं epsilon not a k times e और यह q अगर आप यहां इस्तेमाल कर लेते हैं तो जो energy है यू वो हो जाएगी capital q का square यहाने epsilon not ka square capital a ka square फिर capital k ka square और e ka square और फिर divided by two times q square यहां से भी ले सकते हैं यह two times c कर सकते हैं यहां से ले लिजे q square divided by और एक d है उपर में और divided by two epsilon not a k यह पुरा energy का expression a capital q का square पहले लिखा डी लिखा टू लिखा एप्सलन ओट लिखा ए लिखा और के लिखा ऐसा यह जो तीनों यहां पर है एप्सलों नौट एके एप्सलों नौट एके इनके स्क्वार्ट यहां से हड़ा दे सकते हैं क्या बचा हाफ यह टू लिखा हमने यह के लिख रहे हैं हम यह के लिखा हमने और यह एप्सलों नौट लिखा हमने और उसके बाद फिर यह यह का स्क्वार्ट लिखा हमने और उसके बाद यह कापिटल लिखा हमने और यह दी लिखा हमने देखे कुछ चुटा क्या है energy per unit volume यह अगर करते हैं हम तो बनता है हाफ के एपसलोन नौट इसक्वार तो हमने कभी चर्चा की थी कि Straight electrostatic में energy को हम फील्न में है साहिसा हुआ सकते हैं और चार्जा जेंशा में है साहिसा भी मान सकते हैं तो फील्ड में अगर हम करते हैं कहा है इस फिल्ड में है तो पार युनित वॉल्म कितनी नर्जी है वह यहां से निकलकर कर आती है डालेक्टिक नहीं होता तो हाफ एप्सेलों और इसक्वार होता यहां जो डाइपोल्स है उनका जो एलाइनमेंट है उसके कारण जो नर्ची है वो भी इसके अंदर में इंक्लूड़ है और इसलिए ऐसा इनर्जी पर यूनिट वालिम का सूथ रहे हैं यहां पर हम अपना को जाता अगर पुरा भर दें तो और अगर पुरा नहीं भरें तो कुछ काम बढ़ेंगा लेकिन बढ़ जाता है इसका एक छोड़ा सा देमों देते हुए इस को हम एंड करते हैं यह हमारे कापासिटर है यह दो एलिमिनियम के प्लेट्स हैं जो एक दूसरे के पैरलल है और लकरी के स्टैन्न पर हमनों इसको फिक्स कर दिया है और यह हमारा कापसटेंस नापने का मीटर है तो जब हम इसका पावर करते हैं है ड्मानिकर जो चैंड주도 प्लेटों के साथ किनक कर देते हैं ऐसा इसकोर Damm हमने और ऐसा इसको कनेक्ट कर दिया हमने और अब इसका पावर ऑन कर देते हैं और आप देखें 68.5 और उसके बाद बहुत छोटे अक्षरों के अंदर में पीएफ लिखा आप देख रहे होंगे यहां पर इधर में यह पीएफ लिखा देख रहे होंगे इस तरफ यानि पिको फराड शिक्स्टी एट पॉइंट 5 पिको फराड यह इसका कपासिटन से इस समय में और अब य हम डालेक्ट्रिक के रूप में इसका इस्तेमाल करेंगे इस दफ्ती का और एक जो दफ्ती है वह इस दोनों प्लेट के बीज में हम डाल रहे हैं और यह हमने दफ्ती यहां पर डाल दी और आप देखो 68.5 से बढ़के 73.7 पिको फराड यह इसका कपासिटन्स हो गया है एक और दफ्ती हम डाल सकते है यहां पर अगर और भी हमने थीकनस बढ़ा दी है अपने डालेक्ट्रिक के 78.7 पिको फराड एक और डाल दीजे एक और इसमे डाल दीजे आप 93.92.9 पिको फराड एक और डाल दीजे आप तो 120.7 पिको फराड इस तरी के से डालने से यह बहरने से बढ़ता है यह प्रतक्शा यहां पर देख रहे हैं तो इसी के साथ अपना क्लासिकल Electromagnetism का पहला भाग एन Electrostatics यह कोर्स हम यहां खतम कर रहे हैं सभी विद्यार्थी सभी टीचर सभी सीनियर्स जो इस कोर्स के अंदर में आये फोरम डिस्केशन में भाग लिया परिक्षाओं में भाग लिया बहुत सारा फिजिक्स सीखा और सिखाया उन सबको बहुत-बहुत धन्यवाद अगला कॉर्स फिर हम शुरू करेंगे होपफुली 26 जैनवरी को तब फिर मिलेंगे बहुत-बहुत धन्यवाद थैंक यू